hi everyone, ek bar fir se aap sabhi ka furniture tech की video में स्वागत है। तो आज का video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज की video से आप लोगों को काफ़ी नॉलेज मिलेगा। जी हाँ, आज हम बात कर रहे हैं कम बजट में sliding wardrobe कैसे बनाया जाए। तो कम बजट में sliding wardrobe बनाने के लिए मैं आपके साथ कुछ पॉइंट शेयर करूंगा, कुछ ऐसी एक इन्फॉर्मेशन, ऐसी एक ट्रिक शेयर करूंगा ताकि आपको फ्यूचर में कभी भी इस टाइप की कोई प्रॉब्लम को फेस ना करनी पड़े। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप कम बजट में sliding wardrobe घर बैठे बनवा सकते हैं। मैं, मैं मार्केट के आधार पर भी इसका प्राइस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि मार्केट में इसका एक्चुअल प्राइस क्या है और ऑनलाइन जब कंपनियां आप sliding wardrobe या कोई भी furniture मैन्युफैक्चर करती हैं वहां से अगर आप बाय करते हैं तो अगर आप वहां से इस टाइप का sliding wardrobe बाय करें तो उस ऑनलाइन द्वारा जो भी प्राइस है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और उसके बाद पॉइंट नंबर तीन पे आएंगे जो एक्चुअल इसका प्राइस क्या है। अगर आप घर बैठे furniture बनवाना चाहते हैं कारपेंटर के द्वारा या ठेकेदार के द्वारा या फिर हमारे द्वारा, तो किस तरीके से आप कम बजट में furniture बनवा सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि आप sliding wardrobe का video देख रहे हैं तो sliding wardrobe ही बनवाएं, आप कुछ भी बनवा सकते हैं। मतलब कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, किस तरीके से हम कैलकुलेशन निकालेंगे, स्क्वायर फीट कैसे निकाला जाता है, इसके अंदर कितना हार्डवेयर कितना मटेरियल इसके अंदर लग रहा है, इसका कैलकुलेशन कैसे निकाला जाता है और इसका जो एक्चुअल प्राइस है वो क्या होना चाहिए, इसके अंदर कितना मटेरियल कितना हार्डवेयर लग रहा है, इन सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए video के साथ अंत तक बने रहें और देखते रहे furniture tech. अगर video पसंद आ जाए तो video को लाइक करें, कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये video कैसा लगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज का video शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कम बजट में sliding wardrobe कैसे बनाएं। तो ये आज हमारा टॉपिक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसका जो मार्केट प्राइस है वो क्या है। अगर आप इसको कहीं, अ, शॉप वगैरह से परचेस करते हैं तो इसका एक्चुअल प्राइस क्या है। तो सबसे पहले तो मैं इसका डायमेंशन बता देता हूं कि जिस साइज के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका साइज क्या है। 84 इंचेस बाई 84 इंचेस, यानी कि सात बाई सात का ये wardrobe है। इसकी दो फीट के डेप्थ है, मिनिमम दो फीट रहता है क्योंकि इसके बाद चैनल वगैरह लगती हैं तो इसके अंदर स्पेस कम बचता है, तो मिनिमम दो फीट है। फिर आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार भी इसको बनवा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ डिजाइन क्रिएट करा है, इस साइड जेंट्स रखा है, इस साइड लेडीज रखा है। तो जेंट्स वाले में हमने क्या पूरा हैंगर रखा, दो ड्रोज, एक लाकर प्लस दो खन है ये। इधर, अ, लेडीज वाले में हमने क्या रखा, हाफ हैंगर रखा, फिर पार्टीशन है, फिर नीचे दो ड्रोवर है और फिर उसके बाद अपने तीन खने। तो इस टाइप का कुछ डायनेमिशन और इस टाइप का एक डिजाइन क्रिएट करा है मैंने आप लोगों को, और इसी के आधार पे मैं आप लोगों के साथ इसका एक्चुअल प्राइस शेयर करूंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं मार्केट में इसका जो प्राइस है वो क्या है। मार्केट के हिसाब से इसका जो प्राइस है तो सात बाई सात की अगर हम मल्टीप्लाई करें तो 49 स्क्वायर फीट होता है। 49 स्क्वायर फीट अगर मैं मार्केट के अकॉर्डिंग बात करूं तो 49 इंटू वन थाउजेंड के हिसाब से ये आपको पड़ेगा 49,000 का।
यहाँ पर आपको सब जो क्वालिटी है वो वुड की भी अच्छी क्वालिटी है, हार्डवेयर की भी अच्छी क्वालिटी है, ना हाई है ना लो है, एक मीडियम क्वालिटी है, जहाँ पर आपको forty nine forty nine thousand पे करने के बाद आपको ये वार्डरोब मिलेगा। फिर एक अगर हम थोड़ा एडवांस क्वालिटी में जाए, जहाँ पर हम सुपर प्रीमियम क्वालिटी अगर इसके अंदर यूज़ करते हैं और फिर हम इसको बाय करते हैं तो उसका जो प्राइस आएगा वो आएगा forty nine into one thousand two hundred. तो वन हमारा जो प्राइस आएगा वो जाएगा fifty eight thousand eight hundred. यहाँ पर हमें मीडियम क्वालिटी मिल रही है और यहाँ पर हमें सुपर क्वालिटी मिल रही है। ये हो गया मार्केट का प्राइस। अगर हम मार्केट के अकॉर्डिंग बात करें तो मार्केट में जो इसका प्राइस है 49 से लेकर 58,000, जहां पर आपको मीडियम और सुपर क्वालिटी मिल रही है। और अगर अब हम इसे ऑनलाइन बात करें, जहां पर आप कंपनी के द्वारा इसको ऑर्डर देके बनवाते हैं, फिर कुछ टाइम बाद ये आपके यहाँ पर डिलीवर किया जाता है, उनकी टीम आती है एक्सपर्ट, फिर इसको इंस्टॉल करके बना के फिटिंग करके चली जाती है। अगर मैं वहाँ की बात करूँ तो जैसे कि बहुत सारी कंपनी है, कंपनियों का नाम मैं यहाँ लूँगा नहीं, मैंने अभी चेक किया था मोबाइल पर, तो जहाँ पर इसी साइज के वार्डरोब का स्टार्टिंग प्राइस 85,000 था। ऑनलाइन में स्टार्टिंग प्राइस, जहां पर आपको एक सुपर प्रीमियम क्वालिटी का वुड, हार्डवेयर सभी कुछ मिल रहा था, लेकिन वहां पे जो प्राइस है वो 85,000 मिनिमम है। उसके बाद अगर दूसरी कंपनी में जाएंगे, थोड़ा सा और एडवांस जाएंगे, तो फिर सेकंड प्राइस जो मैंने देखा था वो था 1 लाख। तो अब ये सोचो, ये हो गया ऑफलाइन, ये हो गया ऑनलाइन। तो ऑफलाइन ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, लेकिन, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि कम बजट में कैसे बनाएं। तो कम बजट, तो कम बजट में बनाने के लिए आपको कुछ स्टेप फॉलो करने हैं जिनकी मदद से आप इस वार्डरोब को बहुत ही कम प्राइस में घर बैठे बनवा सकते हो। बस आपको कुछ स्टेप फॉलो करना है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो, तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसके अंदर जो आपको मटेरियल यूज़ करना है, जिसकी 5 इयर्स वारंटी आपको देखने को मिल जाती है। मतलब ये 5 साल मैं कम बता रहा हूँ, आपको 10-12 साल देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी आप 5 साल मान के चलिए। इस वुड के अंदर ना तो कीड़ा लगता है, ये वॉशेबल होता है, कोई दिक्कत नहीं आपको। अगर ऑनलाइन की बात करें तो वहाँ पर भी इसी टाइप का वुड यूज़ किया जाता है जिसके अंदर 1 लाख 1.5 लाख प्राइस होता है। हम बात कर रहे हैं एक्सेंट ऐसा कंपनी के वुड की, एक्सेंट ऐसा वुड। यहाँ पर हम एक्सेंट ऐसा पार्टिकल बोर्ड की बात कर रहे हैं जिसका साइज आता है नौ बाई छः।
नौ बाई छः के आकार में ये साइज आता है, सभी साइज में अवेलेबल है, सभी थिकनेस के अंदर ये अवेलेबल है। लेकिन हम इसके अंदर जो मटेरियल यूज़ करेंगे वो नो एक्सेंटेसा कंपनी का अठारह एम एम नौ बाई छः की सीट यूज़ करेंगे। तो किस तरीके से हमको यूज़ करना है और इसके अंदर कितना मटेरियल यूज़ हो सकता है, इन सभी प्रकार के इंफॉर्मेशन के लिए आप ये video को अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, ये हमारा हो गया इंजीनियरिंग वुड। ध्यान रहे ये प्री लेमिनेटेड बोर्ड है, इस पर माइका वगैरह लगाने की, फेविकॉल लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आपको कुछ टूल्स और कुछ हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट पड़ती है, उसके आधार पे ये आप इस टाइप का एक वार्डरोब घर पर बना सकते हैं। तो इसका जो आकार आता है कंपनी से ये आता है नौ बाई छः, नौ बाई छः का ये सीट आता है। हमारा जो वार्डरोब है वो है सात बाई सात। तो अगर हम सात बाई सात का वार्डरोब तैयार करते हैं तो इसके अंदर सबसे पहले हमको मटेरियल यूज चेक करना है कि कितना लग रहा है। तो सात बाई सात का पीछे का हिस्सा हो गया और सात बाई सात का आगे का हिस्सा हो गया, यानी कि फ्रंट और बैक। तो सात बाई सात यानी फोर्टी नाइन स्क्वायर फीट पीछे लग गया हमारा और फोर्टी नाइन स्क्वायर फीट आगे लग गया। तो 49 हो गया पीछे का, 49 हो गया हमारा आगे का। उसके बाद हम बात करेंगे कि हमारे जो ये पार्टीशन है, ये साइड है, एक दो तीन, इसके अंदर तीन साइड यूज किया गया है। तो इनका जो साइज है वो है सात फीट हाइट है और दो फीट की इसकी डेप्थ है, आप देख रहे हो। तो सात इंटू दो करेंगे तो सात दूनी चौदह फीट होता है और चौदह का इंटू तीन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर तीन पार्टीशन लग रहे हैं इसी साइज के, तो चौदह इंटू तीन करेंगे तो चौदह तीन बयालीस, फोर्टी टू स्क्वायर फीट। ठीक है, बैक हो गया, फ्रंट हो गया और साइड हो गए। अब बचे हमारे ये बीच के पार्टीशन, जो हमारे सेल्फ है और ये ऊपर का टॉप है, एक नीचे का आएगा, बीच के पार्टीशन आएंगे। तो यहाँ पर भी हमारा सेम साइज है सेवन फीट और डेप्थ में भी दो फीट है। तो सेवन इंटू दो करेंगे तो ये होता है हमारा चौदह फीट, और चौदह को हम करेंगे कितने से मल्टीप्लाई, एक दो तीन चार पाँच और एक टॉप पर लग रहा छः, तो तो चौदह इंटू छः करेंगे तो हमारा होगा एट्टी फोर फीट। तो ये तो हो गया हमारा फोर्टी नाइन हो गया बैक, ये हो गया हमारा फ्रंट, ये हो गई हमारी साइड है और ये हमारे हो गए टॉप और सेल्फ। ये मोटा मोटा जो स्क्वायर फीट हमने आपके साथ कैलकुलेशन निकाला है, इस तरीके से आप भी निकाल सकते हैं घर पे। तो ये तो हो गया हमारा स्क्वायर फीट। अब इसके अंदर हमारा जो छोटे छोटे और मटेरियल जो लग रहा है, जैसे कि ड्रावर है, यहाँ की ड्रावर है, यहाँ के दो सेल्फ है, तो ये वाला जो सेल्फ है, ये जो लेडीज वाला जो हैंगर के बीच में जो सेल्फ आ रहा है, यहाँ पर हम हैंगर की हाइट मैक्सिमम तीन फीट करते हैं। इसके बाद आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे दो को, क्योंकि हमारी दो डेप्थ है, तो तीन दूनी छः फीट हो गया हमारा ये वाला पार्टीशन। उसके बाद ये हमारे दो पार्टीशन ये भी है जो साइड में आ रहे हैं लेडीज वाले खन के अंदर, तो यहाँ पर हम इसको हाफ कर देंगे तो यहाँ हमारा साढ़े तीन, यहाँ पर अगर हम दो फीट भी लेते हैं तो दो इंटू दो करेंगे तो चार फीट होता है, तो चार और चार आठ फीट हो गया हमारा दो सेल्फ का।
उसके बाद हमारा पाँच दस फीट, हम पाँच फीट स्क्वायर फीट ड्राज में काउंट कर रहे हैं, लेकिन पाँच फीट लगता नहीं है। फिर अगर हम एक एक्चुअल कॉस्टिंग निकालें तो शायद चार दूनी आठ दूनी सोलह फीट, राउंड फिगर हम इसको पंद्रह फीट कर लेते हैं। तो अब मैं आपको एक फिर से समझा देता हूँ किस तरीके से हमने कैलकुलेशन किया और क्या-क्या इसके अंदर काउंट करा। 49 स्क्वायर फीट बैक हो गया, 49 स्क्वायर फीट फ्रंट हो गया, 42 स्क्वायर फीट हमारा हो गया साइड का, जिसके लेग जिसके आधार पे खड़ी होगी ये wardrobe. 84 स्क्वायर फीट हमारा ये बीच का पूरा स्ट्रक्चर का पार्टीशन हो गया जो इसके अंदर सेल्फ के यूज़ किया जाएगा। 6 फीट हमारा ये वाला पार्टीशन हो गया, 8 फीट दूसरा पार्टीशन और 15 फीट हमारा ड्रॉवर हो गया। ये स्क्वायर फीट इसके अंदर लग रहा है, तो इतना स्क्वायर फीट इसके अंदर लग रहा है। अब इसको हम सबको प्लस करेंगे तो 254 स्क्वायर फीट हमारा यहाँ पर लग रहा है। तो इस वार्डरोब के अंदर 254 स्क्वायर फीट हमारा मटेरियल लग रहा है। अब टू स्क्वायर 254 को हम अगर डिवाइडेड करते हैं, यहाँ पर मैंने आपको बताया था नौ बाई छः की हमारी सीट आती है, तो नौ छः की चौवन स्क्वायर फीट होता है। तो डिवाइडेड करेंगे हम 54 से, तो यहाँ पर जो कैलकुलेशन निकाल के आ रहा है वो 4.7 आ रहा है। तो 4.7 यानी कि इतना स्क्वायर फीट आपको मटेरियल नहीं मिलेगा, आपको पूरा सीट लाना है। तो अगर हम इसको पूरा राउंड फिगर करें तो 5 सीट होता है। 5 सीट का मटेरियल आपके वार्डरोब के अंदर लग रहा है, जिसके अंदर से थोड़ा बहुत एडिशनल हमारे पास मटेरियल बच जाएगा, जो कहीं पे भी आप रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कुछ भी बनवा सकते हैं। एडिशनल है वो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अभी हम सिर्फ वार्डरोब का बात कर रहे हैं। तो 5 सीट लग रहा है। अगर मैं मार्केट के हिसाब से एक्सेंट टेसा कंपनी का जो प्राइस है नौ बाई छः का अठारह एम एम का, वो 52 स्क्वायर फीट चल रहा है। 52 पर स्क्वायर फीट ये मार्केट में आपको अवेलेबल मिल जाएगा। अगर हम 52 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आती है चौदह हज़ार रुपये, चौदह हज़ार कुछ पैसे आ रही है, तो हम राउंड फिगर करते हैं चौदह हज़ार रुपये। तो चौदह हज़ार रुपये का तो आपको आपका हो गया मटेरियल जो वुड इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है। अब हम इसका गाड़ी भाड़ा भी ऐड कर लेते हैं कि आपके घर पर जब ये डिलीवर किया जाता है कंपनी के द्वारा आउटलेट से या फिर आपके लोकल परचेस शॉप से इसको करते हैं, तो ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, हद से पाँच सौ रुपये भाड़ा लगता है। तो पाँच सौ रुपये इसके अंदर भाड़ा जो ऐड कर लेते हैं, गाड़ी भाड़ा, ध्यान रहे।
गाड़ी भाड़ा हो गया इसके अंदर पाँच सौ रुपये। तो समथिंग चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये में हमारे पास ये मटेरियल घर पर आ गया है। अब इसके अंदर जो हमको हार्डवेयर यूज़ करना है, अब बात करते हैं हार्डवेयर की। तो हार्डवेयर इसके अंदर क्या-क्या लग रहा है, तो इसमें कुछ स्क्रू लगेंगे, जो छोटे बड़े स्क्रू होते हैं, दो इंच के, सवा इंच के, आठ सोलह वगैरह जो भी स्क्रू लगेंगे। यहाँ पर मैक्सिमम पाँच सौ रुपये के आपके स्क्रू लगेंगे, वो भी बच जाएंगे। मैं यहाँ पर ज़्यादा जोड़ रहा हूँ, उसके बाद भी ये एक्स्ट्रा है, ठीक है। पाँच सौ रुपये के हो गए आपके स्क्रू। उसके बाद इसकी बॉर्डर के लिए हमको एज बेंडिंग की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जो पीवीसी आती है। अगर हम एक अच्छी क्वालिटी का पीवीसी का रोल लेते हैं तो वो 500 का आएगा, जो इसको बॉर्डर की कवर करेगा। फिर पीवीसी को लगाने के लिए हमको हिटेक्स वगैरह की या डेवराइट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। अगर मैं हिटेक्स की बात करूँ तो मैक्सिमम 350 का एक लीटर आ जाता है, ठीक है। उसके बाद स्लाइडिंग चलाने के लिए हमको इसकी चैनल की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, जो सात फीट में आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगी। आप हार्डवेयर की शॉप से इसको कटवा कर ला सकते हैं। तो ये समथिंग दस से बारह फीट की आती है और ये पंद्रह सौ रुपये के आसपास आती है। तो पंद्रह सौ रुपये की आपकी हो गई चैनल। यहाँ पर हम सब अच्छी क्वालिटी का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर हैंडल की रिक्वायरमेंट हमको पड़ेगी, जो स्लाइडिंग डोर के लिए हमको हैंडल लगाने पड़ेंगे। डेढ़ सौ रुपये का एक अच्छी क्वालिटी का हैंडल मिल जाएगा, दो यूज़ करेंगे तो तीन सौ रुपये के हो गए, ठीक है। उसके बाद हमारे अंदर के लिए हमको हैंडल यूज़ करना है, जो हमारी एक दो ड्रावर है, इधर दो ड्रावर और एक बीच में लॉकर है, तो पांच हैंडल। अगर हम अच्छी क्वालिटी का भी एक छोटा हैंडल लेंगे तीन इंच के समथिंग का, तो पच्चीस से तीस रुपये, मैक्सिमम चालीस रुपये का आ जाएगा। तो पाँच चौक बीस, दो सौ रुपये के अंदर के हैंडल हो गए। उसके बाद हम बात करते हैं अंदर जो ड्रावर लगाएंगे उसके लिए टेलीस्कोपिक चैनल बीस रुपये इंच एक अच्छी क्वालिटी का चैनल सुपर प्रीमियम क्वालिटी का मिल जाएगा। और हमको इसके अंदर कम सोलह इंच का चैनल यूज़ करना है, और अगर हम सोलह को मल्टीप्लाई करेंगे बीस से तो तीन सौ बीस रुपये का एक चैनल होता है, जिसके आधार पर हम अगर तीन सौ बीस इंटू चार करेंगे चार ड्रावर चैनल। फिर इसके अंदर हमको पाइप की रिक्वायरमेंट है, तो एक सौ से डेढ़ सौ रुपये का एक अच्छा एस एस क्वालिटी का पाइप आ जाएगा और पचास साठ रुपये के उनके ब्रैकेट आ जाएंगे, तो टोटल हम दो सौ रुपये में काउंट कर लेते हैं।
ठीक है। अब हमारी क्या क्या बचा है, क्या क्या इंक्लूड हो गया है इसके अंदर। हार्डवेयर इंक्लूड हो गया है, पीवीसी रेप हो गई है, व्हील हो, चैनल हो गई है, हैंडल हो गए हैं, मटेरियल हो गया है, पीवीसी एज बेंडिंग हो गई है। तो ये कुछ हार्डवेयर और ये मटेरियल हमारे इस वार्डरोब के अंदर लग रहा है। अब, अब हम इसका टोटल काउंट करते हैं कितना होता है। अगर मैं इन सभी को काउंट करके प्राइस डिसाइड करूँ तो उसका जो प्राइस है वो उन्नीस हज़ार तीन सौ रुपये आ रहे हैं। राउंड फिगर कर लेते हैं, अगर कुछ एडिशनल थोड़ा बहुत रह गया हो, आपको कुछ डिजाइन वगैरह देनी हो, कुछ हार्डवेयर की कुछ चीज़, चीज़ ऐसी पसंद आ जाए दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ रुपये तक की, तो वो भी ऐड कर लेते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ पर उन्नीस हज़ार तीन सौ रहे, हम राउंड फिगर करते हैं बीस हज़ार। तो बीस हज़ार में ये हमारा मटेरियल वुड जो आप देख रहे हो ये पूरा बनता है। अब इसको बनाने के लिए जो हमारी लेबर चार्ज है वो काउंट करते हैं। तो अगर मैं सात बाई सात में सिटी बाई सिटी वाइज सभी प्राइस अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट होती है, लेकिन अगर मैं एक अच्छी क्वालिटी का कारपेंटर के हिसाब से इसका जो प्राइस है, जो लेबर cost है वो forty nine into two fifty, forty nine into two fifty, तो बारह हज़ार दो सौ पचास रुपये की इसकी लेबर होती है। ये मैं हाई मैक्सिमम हाई बता रहा हूँ, या अगर आपको कम बजट में कारपेंटर इसको बना के दे तो बहुत अच्छी बात है, तो आपका प्राइस और भी कम हो जाएगा। तो बारह हज़ार दो सौ पचास हमारा ये है और बीस हज़ार हमारा, तो टोटल हुआ हमारा बत्तीस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर हमारा टोटल बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये के समथिंग आ रहा है। हम राउंड फिगर बत्तीस हज़ार कर रहे हैं। हो सकता है कि सिटी वाइज सिटी वाइज हर, अ, जो हार्डवेयर है मैंने जो जोड़ा है, हो सकता है वहाँ पर कम मिल जाए, हो सकता है थोड़ा ज़्यादा मिल जाए, तो उन्नीस बीस डिफरेंस आएगा। अगर मैक्सिमम भी बात करें हम, मैक्सिमम जो हम हर जगह अगर इंक्रीज करते हैं प्राइस को, तो अगर तीन हज़ार भी प्लस करते हैं इसके अंदर, तो हमारा जो कॉस्टिंग आती है वो आती है पैंतीस हज़ार रुपये। समझे आप? तो पैंतीस हज़ार में ये मैं एडिशनल तीन हज़ार रुपये ऐड कर रहा हूँ। जो आपको अगर कोई चीज़ एडिशनल पसंद आ जाए वार्डरोब के अंदर लगाने के लिए, उसके बाद भी अच्छी क्वालिटी से क्वालिटी वाइज भी जाएंगे तो आप कहाँ तक जाएंगे, उसके बाद भी हमारा जो प्राइस है वो है पैंतीस हज़ार रुपये। तो आप सोचो कितना डिफरेंस है। लेबर cost निकलने के बाद भी मैक्सिमम लेबर cost निकालिए, उसके बाद भी इसका प्राइस पैंतीस हज़ार तक नहीं पहुंचा, लेकिन फिर भी हम पैंतीस हज़ार रुपये काउंट कर रहे हैं। तो सोचो मार्केट में कितनी लूट है, कारपेंटर कितना लूटते हैं, ऑनलाइन वाले तो कितना ही लूटते हैं, कुछ हद नहीं है।
आप भी चेक कर सकते हो wardrobe प्राइस Google पर जाकर साइट पर सर्च करना, कोई बहुत सारी कंपनी आ जाएगी नीचे जहां पर प्राइस निकल के आएगा सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख। कारपेंटर की बात करें तो forty nine thousand, fifty eight thousand, पचास हज़ार, पैंतालीस हज़ार तक भी चला जाए तो ठीक है माना, लेकिन एक्चुअल प्राइस ही पैंतीस हज़ार आ रही है। तो अगर आप भी घर के अंदर furniture बनाना चाहते हैं तो कैलकुलेशन अच्छी तरीके से निकलवाए कारपेंटर से, फिर उसके अकॉर्डिंग माल अपने घर पर मंगाए, कहीं पर भी आपकी लोकल शॉप से परचेस करके माल घर पर रखें। जो जो उसने रिक्वायरमेंट बताई आपके कारपेंटर ने कि भाई आपके यहाँ पर इतना मटेरियल लग रहा है, इतना हार्डवेयर लग रहा है, तो मंगाए। फिर उसके बाद कारपेंटर से लेबर कॉस्ट अलग करवाए, ये चीज़ अलग करवाए। उसके आधार पर अगर आप घर में furniture बनवाएंगे तो बहुत ही कम बजट में बनेगा। हो सकता है ये video किसी ना किसी को बुरी लगे कि भाई हमारे पैर पे क्यों कुल्हाड़ी मार रहे हो, भाई पैंतालीस हज़ार रुपये, चालीस हज़ार रुपये की wardrobe को पैंतीस हज़ार में क्यों दे रहे हो। भैया मेरा मकसद है सच्चाई को सामने लाना कि एक्चुअल प्राइस क्या चल रहा है मार्केट में और क्या होना चाहिए। ये लूट मचाने से कोई फ़ायदा नहीं है। पाँच छः हज़ार सात हज़ार रुपये अगर आपको ऊपर मिलते हैं तो भी कोई नुकसान नहीं है। अगर मैं बोलूँ कि डबल ही मिल जाए तो ये तो बहुत गलत है। तो I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप काफ़ी संतुष्ट होंगे। अगर video पसंद आ जाए तो video को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपने नहीं किया, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल पर भी क्लिक करिए ताकि आपको video अपलोड करने के दौरान ही आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारी सबसे पहले video को वॉच करके नॉलेज प्राप्त कर सकें। आज की video में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।